ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और ज्योतिष सीखने की श्रृंखला को हम निरंतरता देते हुए आगे बढ़ाते हुए आज पुनः एक नए टॉपिक को लेकर के, नए विषय को लेकर के आपकी सेवा में प्रस्तुत हुए हैं। मेरे द्वारा इस चैनल के माध्यम से आपको पिछले वीडियो में ग्रहों की चाल के बारे में विस्तृत जानकारी प्रस्तुत की गई थी, जिसमें ग्रहों की चाल के बारे में संपूर्ण विवरण दिया गया था कि ग्रह कैसे कैसे चलते हैं, उनकी दिशा कैसी होती है। कुछ ग्रह वक्री भी होते हैं, कुछ ग्रह मार्गी भी होते हैं और उन्हीं में से आज हम एक टॉपिक आपके सामने लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। तो आइए आज की इस वीडियो का शीर्षक देख लेते हैं, आज का विषय देख लेते हैं कि आज हम किस विषय पर बात करने जा रहे हैं। प्रस्तुत है आज के वीडियो का विषय, आज के वीडियो का शीर्षक, जी हाँ, ग्रहों की वक्री चाल या ग्रहों की वक्री दिशा। आज की इस वीडियो में हम वक्री ग्रह के बारे में विस्तृत और सटीक विश्लेषण करने जा रहे हैं। vakri grah kya hota hai? वक्री ग्रह का तात्पर्य होता है ग्रहों के उल्टे दिशा में चलना। जब ग्रह उल्टी दिशा में चलने लगते हैं तो उसे ही वक्री ग्रह कहते हैं और उनकी इस दिशा को वक्री दिशा कहा जाता है। लेकिन आपने कभी यह नहीं सुना होगा कि कोई ग्रह ब्रह्मांड में उल्टा चलने लगता हो। सभी ग्रह अपनी निश्चित दिशा में अपने निर्धारित पथ पर ही निरंतर आगे की ओर बढ़ते रहते हैं। फिर भी ज्योतिषी गणना में यह बताया जाता है कि ग्रह उल्टा या वक्री हो गया, जबकि ऐसा कभी नहीं होता है। ग्रह सदैव सीधे दिशा में चलते रहते हैं, कभी भी वे उल्टे नहीं आते हैं। यदि आप वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी देखेंगे तो सभी ग्रह आगे की ओर ही निरंतर गति करते रहते हैं, कभी भी कोई भी ग्रह उल्टी दिशा में नहीं लौटता है। लेकिन जब ग्रह उल्टा होता ही नहीं है तो वक्री कैसे हो गया, यह एक सोचने की बात है। तो इसी के बारे में हम संपूर्ण विश्लेषण इस वीडियो के माध्यम से करना चाहते हैं। तो आइए इस सिद्धांत का विस्तृत विश्लेषण करते हैं। जब कोई ग्रह वक्री होता है तो वह अगली राशि में न जाकर के पिछली राशि की ओर चला आता है, अर्थात तो वह पीछे की ओर मूव कर जाता है, आगे न बढ़ करके वह ग्रह पीछे की ओर चला आता है। वक्री के बाद जब वह ग्रह पुनः मार्गी होता है तो फिर से सीधे दिशा में चलते हुए अगली राशि की ओर आगे बढ़ने लगता है, अगली राशि तक पहुंच जाता है। क्योंकि यहाँ पर देख रहे हैं कि जब ग्रह वक्री होता है तो वह अगली राशि में न जाकर के वह पिछली राशि में आ गया होता है, क्योंकि वह उल्टा चलने लगता है। लेकिन जब वह ग्रह पुनः सीधे दिशा में चलने लगता है, अर्थात वह मार्गी हो जाता है, तो वह आगे की ओर बढ़ करके अगली राशि में पहुंच जाता है।
वक्री ग्रह को समझने से पहले आपको यह समझना होगा कि संपूर्ण ग्रह मंडल में जो ग्रह अपनी अपनी धुरी पर अपने अपने अक्ष पर निरंतर गतिशील होते हैं, उनका मार्ग या उन ग्रहों के भ्रमण का जो पथ होता है, उनका अक्ष होता है, वह पूर्ण वृत्ताकार नहीं होता है, वह पूर्ण गोलाकार नहीं होता है, वह अंडाकार होता है। आप देखेंगे कि पूरी तरह से गेंद की तरह कोई चीज़ है वह गोलाकार होता है, लेकिन अंडा क्या होता है कि थोड़ा सा ऐसा शेप में होता है, उसकी लंबाई होती है, पूरी तरह से वह गोलाकार ना होकर के थोड़ा सा लंबाई लिया हुआ होता है और वही इन ग्रहों का पथ भी होता है। पूर्ण वृत्ताकार, पूर्ण गोलाकार ना होकर के वह अंडाकार होता है, जिसके कारण पृथ्वी से ग्रहों की दूरी घटती बढ़ती रहती है, क्योंकि पृथ्वी केंद्र पर है और जो ग्रहों के चलने की दिशा होती है, ग्रहों के चलने का जो पथ होता है वह अंडाकार होता है। अंडाकार होने से क्या हुआ कि वह लंबाई में लिए हुए हुआ और जब अंतिम छोर पर ग्रह पहुंच जाता है तो पृथ्वी से उसकी दूरी बढ़ जाती है, लेकिन वह जब समीप में आता है तो वह उसकी दूरी घट जाती है और यही अंडाकार पथ ही ग्रहों को पृथ्वी से दूर या पास लेकर के आता है, अर्थात ग्रहों की दूरी पृथ्वी से घटती बढ़ती रहती है। अब यहाँ पर समझने की बात है कि जब ग्रह निरंतर आगे की ओर बढ़ता जा रहा है तो वह पीछे कैसे आ गया। ग्रहों का पथ अंडाकार होने के कारण जब पृथ्वी से उनकी दूरी घटती बढ़ती रहती है तो उस स्थिति में जब कोई ग्रह पृथ्वी के बिल्कुल समीप आ जाता है तो पृथ्वी की गति अधिक होने के कारण समीप से गुजरता हुआ ग्रह उल्टी दिशा में जाता हुआ प्रतीत होने लगता है, जबकि वह पीछे नहीं जा रहा है, सिर्फ प्रतीत हो रहा है। इस बात को मैं अभी थोड़ी देर में बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करके आपके सामने प्रस्तुत करूंगा, जिससे कि आपके मन में कोई भी संशय न रह जाए। जो ग्रह पृथ्वी के बिल्कुल समीप से गुजर रहा है वह पृथ्वी की गति अधिक होने के कारण उल्टा जाता हुआ प्रतीत होता है, जबकि वह ग्रह उल्टा नहीं जाता है, वह अपनी दिशा में ही चल रहा होता है। यह एक भ्रम मात्र होता है कि वह ग्रह पीछे की ओर जा रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि पृथ्वी की गति अधिक है और समीप से गुजरता हुआ ग्रह उस गति को मेंटेन नहीं कर पाता है और उससे धीमी गति से चलता रहता है, इसलिए ऐसा प्रतीत होता है कि पृथ्वी के बगल से गुजर रहा ग्रह पीछे की ओर जा रहा है। इस विषय को, इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले हम सभी ग्रहों के दिशा के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम छायावादी ग्रह राहु एवं केतु से प्रारंभ करते हैं। राहु और केतु सदैव वक्री होते हैं, कभी ये मार्गी नहीं होते, अर्थात कभी ये सीधे नहीं चलते हैं, सदैव उल्टे दिशा में चलते रहते हैं, क्योंकि इनका मार्ग अन्य ग्रहों की अपेक्षा विपरीत होता है। राहु एवं केतु सदैव उल्टे चलते रहते हैं, अर्थात ये मीन राशि से प्रारंभ करके मेष राशि की ओर चलते हैं। कैसे? आप देख रहे हैं कि ये राशियों का जो क्रम है इस तरह से जा रहा है, लेकिन ये उल्टी दिशा में चलते हैं। तो उल्टी दिशा में होगा कैसा कि मीन राशि से प्रारंभ होकर के मीन, कुंभ, मकर, धनु, वृश्चिक, तुला, कन्या, सिंह, कर्क, मिथुन, वृष के बाद मेष में पहुंचेंगे। क्यों? क्योंकि इनकी दिशा सदैव वक्री होती है, सदैव उल्टे दिशा में चलते रहते हैं, इसलिए मेष से मीन की ओर न जाकर के मीन से ये मेष की ओर आते हैं।
इनका पथ अर्थात राहु एवं केतु का पथ घड़ी की सुई की दिशा में होती है, जिसे उल्टा या वक्री चाल कहते हैं। इन दो छायावादी ग्रहों राहु एवं केतु के बाद जो सात ग्रह होते हैं, जो भौतिक पिंड वाले ग्रह होते हैं, वे सभी ग्रह सदैव मेष राशि से प्रारंभ करके मीन राशि की ओर चलते जाते हैं। इन सात भौतिक पिंड वाले ग्रहों के चलने की दिशा इधर से होती है। मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन, अर्थात ये सीधी दिशा में चलते हुए आगे की ओर बढ़ते जाते हैं। इनका पथ अर्थात इन सात ग्रहों का पथ घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में होता है, जिसे सीधा या मार्गी चाल कहते हैं। अभी जैसा मैंने बताया कि ये सात ग्रह मेष राशि से प्रारंभ करके मीन राशि तक पहुंचते हैं, अर्थात ये इस दिशा में घूमते हुए आगे की ओर बढ़ते जाते हैं। और अभी मैंने आपको यह भी बताया कि इनकी दिशा घड़ी के सुई की विपरीत दिशा में होती है, इसलिए मेष राशि से प्रारंभ करके ऐसे ऐसे घूमती हुई ये सभी ग्रह मीन राशि तक पहुंचते हैं। इन सभी बातों को विस्तृत रूप से समझने के लिए कि ग्रहों की दिशा क्या होती है, उनका मार्ग क्या होता है, ग्रह वक्री कैसे होते हैं, ग्रह मार्गी कैसे होते हैं, मार्गी ग्रह का क्या रास्ता होता है, वक्री ग्रह का क्या रास्ता होता है, इसके बारे में संपूर्ण विवरण प्राप्त करने के लिए मेरे इस चैनल पर आपको पार्ट 39 देखना होगा, जिसमें इस तरह की संपूर्ण जानकारी पूरे विस्तार से प्रस्तुत की गई है। तो आप सबसे पहले पार्ट 39 देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। आइए पुनः आगे बढ़ते हैं। इसी क्रम में राशियों का भी भ्रमण होता है। किस क्रम में? जो अन्य सात ग्रह हैं, भौतिक पिंड वाले जो सात ग्रह हैं, उनकी जो दिशा होती है उसी दिशा में राशियों का भी भ्रमण होता है। राशियां भी निरंतर घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में चलते हुए आगे की ओर बढ़ती जाती हैं। आप यहां पर देख पा रहे हैं कि राशियों के चलने की दिशा भी घड़ी के सुई की विपरीत दिशा में है। ये सभी राशियां भी घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में चलते हुए आगे की ओर बढ़ रही हैं। आप इनका क्रम देख रहे हैं, मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन, ये सभी भी घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में आगे की ओर बढ़ती जा रही हैं। अभी हम यहां तक तो यह समझे कि जो छायावादी ग्रह राहु केतु होते हैं सदैव वक्री होते हैं, और उसके अलावा जो सात भौतिक पिंड वाले ग्रह हैं वे सभी सदैव मार्गी होते हैं। लेकिन जो सात भौतिक पिंड वाले ग्रह हैं इनमें भी दो भाग बटा हुआ है, सूर्य और चंद्रमा अलग हैं, और उसके अलावा मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र और शनि, ये पांच ग्रह अलग हैं। वे कैसे अलग हैं? सूर्य और चंद्रमा सदैव मार्गी होते हैं, कभी ये वक्री नहीं होते हैं। यह दोनों कभी भी पीछे की ओर नहीं लौटते हैं, सदैव आगे की ओर बढ़ते जाते हैं, अर्थात सदैव मार्गी होते हैं।
मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि भी मार्गी ग्रह हैं। जिस तरह से सूर्य और चंद्रमा सदैव मार्गी होते हैं, उसी तरह से मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि भी मार्गी ग्रह ही हैं। लेकिन कभी-कभी ये ग्रह अर्थात मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि कभी-कभी वक्री भी हो जाते हैं। ये मार्गी ग्रह तो है ही, लेकिन कभी-कभी ये वक्री भी हो जाते हैं और आगे की ओर न जा करके पिछली राशि पर आ जाते हैं। ये सभी पांच ग्रह कभी मार्गी होते हैं और कभी वक्री होते हैं। अधिकांशतः इनको मार्गी पाया जाता है, लेकिन कभी-कभी ये वक्री भी हो जाते हैं। लेकिन ये कैसे वक्री हो जाते हैं, इसी के बारे में तो आज हम समझने जा रहे हैं। इन बातों के बारे में भी आपको डिटेल विवरण लेने के लिए मेरे पार्ट 39 को देखना ही होगा। अतः आपसे एक निवेदन है कि आप पहले मेरे इस चैनल पर पार्ट 39 को देखिए, उसके बाद ही इस बात को समझिए, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आने वाला है। वक्री ग्रहों के लिए यह धारणा है कि जब ग्रह वक्री होते हैं उस दौरान अपनी पिछली राशि पर आ जाते हैं, वे आगे न बढ़ करके पीछे आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वक्री शब्द आ रहा है, वक्री अर्थात पीछे की ओर आ जाना। जब कोई ग्रह वक्री होता है तो वह आगे की ओर न बढ़ करके अपनी पिछली राशि पर चला आता है। लेकिन अब पुनः सोचने की बात है कि ग्रह तो निरंतर अपने अक्ष पर आगे की ओर ही बढ़ते रहते हैं, कभी वे पीछे नहीं आते हैं। और जब ग्रह पीछे आते ही नहीं हैं तो वे पिछली राशि पर कैसे आएंगे? इसी के बारे में हम आपको एक छोटा सा उदाहरण लेकर के आपके सामने इस वीडियो के माध्यम से प्रस्तुत कर रहे हैं। हो सकता है कि मेरा यह उदाहरण, मेरा यह प्रयास आपके काम आ जाए और आपको सब कुछ समझ में आ जाए। वास्तव में कोई ग्रह पिछली राशि पर आता ही नहीं है, और जब नहीं आता है तो हम क्यों बोलते हैं कि वह पिछली राशि पर आ गया? आइए हम इसी सिद्धांत को समझते हैं। इसे समझने के लिए हमें एक रेलवे ट्रैक की कल्पना करनी पड़ेगी। अब आपके सामने यह प्रस्तुत है 1 2 3 4, यह रेलवे ट्रैक है, अर्थात रेल की पटरियां हैं। चार पटरियों को हम आपके सामने ड्रॉ कर दिए हैं और इन्हीं के माध्यम से हम इन वक्री ग्रहों के बारे में आपके सामने समझाने का प्रयास करेंगे। अब इनमें से आप देखिए, पहला ट्रैक, दूसरा ट्रैक, तीसरा ट्रैक और चौथा ट्रैक, अर्थात चार ये रेल की पटरियां हो गईं। अब इन पटरियों को हम नाम दे देते हैं। पहली पटरी को हम मान लेते हैं पृथ्वी, दूसरी पटरी को हम मान लेते हैं छायावादी ग्रह जो कि राहु और केतु हैं, तीसरी पटरी को हम मान लेते हैं भौतिक पिंड वाले ग्रह। छायावादी ग्रह में राहु, केतु, भौतिक पिंड वाले में मंगल से लेकर के शनि तक। अब जो चौथा ट्रैक बचा इसे हम राशियों के रूप में ले लेते हैं।
इस ट्रैक पर सभी राशियां भ्रमण कर रही हैं। तो अब हम देख रहे हैं कि यह पृथ्वी का ट्रैक हुआ, यह छायावादी ग्रहों का ट्रैक हुआ राहु केतु का, और यह ट्रैक हुआ भौतिक पिंड वाले ग्रह अर्थात मंगल से लेकर के शनि तक, और यह ट्रैक हुआ राशियों का, जिस पर की राशियां भी निरंतर गतिशील होती रहती हैं। अब हम आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि छायावादी ग्रह जो राहु और केतु होते हैं सदैव इस दिशा में आगे की ओर बढ़ते जाते हैं, अर्थात इनका चाल इधर से होगा। भौतिक पिंड वाले जो ग्रह हैं वो भी सदैव घड़ी के सुई की विपरीत दिशा में आगे की ओर बढ़ते हैं, अर्थात इनकी दिशा ये होगी। और जो राशियां हैं वे भी इन्हीं भौतिक पिंड वाले जो ग्रह हैं इन्हीं की दिशा में आगे की ओर बढ़ती जाती हैं, अर्थात इनकी दिशा भी इधर ही होगी। अब हम रेलवे ट्रैक की कल्पना करने को इसलिए बोले थे कि यदि आप रेलवे ट्रैक पर चल रहे हैं, आप किसी ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं, तो आप एक कल्पना के तौर पर देखिए कि ट्रेन की पटरी जो कि एक साथ बहुत सारी हो, उस पर ट्रेन गुजर रही हो, और यदि कोई ट्रेन धीमी गति से जा रही हो, अर्थात मान लीजिए एक पैसेंजर ट्रेन जो कि धीमी गति से गुजर रहा हो और उसी के बगल वाले ट्रैक पर एक सुपरफास्ट ट्रेन आ जाए और वह तेज़ी से गुजरने लगे, तो क्या होगा? सुपरफास्ट ट्रेन में बैठे हुए यात्रियों को वह धीमी गति से चलने वाली पैसेंजर गाड़ी जो कि धीमे धीमे करके आगे की ओर बढ़ती जा रही है, वह ट्रेन भले ही आगे की ओर बढ़ती जा रही है, लेकिन वह उन यात्रियों को जो कि सुपरफास्ट ट्रेन में बैठे हैं उनको ऐसा प्रतीत होगा कि जो बगल में गुजर रही पैसेंजर है वह पीछे की ओर जा रही है, जबकि वह पीछे की ओर न जाकर के आगे की ही ओर जा रही है। उन्हें ऐसा प्रतीत इसलिए हो रहा है क्योंकि वे सुपर फास्ट ट्रेन में बैठे हुए तेज गति से आगे की ओर बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। वह जो पैसेंजर गाड़ी है वह भी निर्धारित दिशा में ही आगे की ओर बढ़ती जा रही है। जिस दिशा में वह सुपरफास्ट ट्रेन जा रही है उसी दिशा में निरंतर आगे की ओर बढ़ती जा रही है। यहाँ पर सुपरफास्ट ट्रेन में बैठे हुए यात्रियों को यह भ्रम हो रहा है कि बगल में जो ट्रेन गुजर रही है, बगल में जो पैसेंजर गुजर रही है वह पीछे की ओर जा रही है, जबकि ऐसा नहीं है, वह आगे की ओर बढ़ती जा रही है। लेकिन यह एक भ्रम मात्र है। ठीक उसी तरह से ग्रहों के साथ भी ऐसे ही भ्रम की स्थिति उत्पन्न होती है। ग्रहों का पथ पूर्ण गोलाकार नहीं होता है। अभी मैं आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, इनका पथ अंडाकार होता है और वे अंडाकार पथ पर चलते हुए ही पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं। जब वे अंडाकार पथ पर चलते रहते हैं तो कभी वे पृथ्वी के बिल्कुल समीप आ जाते हैं तो कभी पृथ्वी के बहुत दूर चले जाते हैं। जब वे पृथ्वी के बिल्कुल समीप होते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि उनकी गति धीमी हो गई है, जबकि ऐसा नहीं होता है। और धीमी गति क्यों प्रतीत होती है? क्योंकि पृथ्वी की गति बहुत तीव्र है और पृथ्वी अपनी तीव्रता से आगे की ओर बढ़ती रहती है, तीव्रता से चक्कर लगाते रहती है, और उसके बगल में जो गुजर रहा ग्रह होता है वह ऐसा जान पड़ता है कि वह धीमी गति से चलने लगा है, उसकी गति धीमी हो गई है। और यही कारण है कि वह आप आगे की ओर न जाकर के पीछे की ओर जाता हुआ प्रतीत होते रहता है, जो कि एक मात्र भ्रम है। वह पीछे की ओर नहीं जा रहा है, वह आगे की ओर ही जा रहा है, लेकिन यहाँ पर भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है।
तो यहाँ पर आप यह समझ गए होंगे कि ग्रहों को वक्री कब माना जाता है। जब वे पृथ्वी के बिल्कुल समीप से होते हैं और पृथ्वी के साथ भ्रमित स्थिति में हो जाते हैं कि पृथ्वी आगे बढ़ गई और वे वहीं के वहीं रह गए, तो यह स्थिति वक्री ग्रह के रूप में जानी जाती है या वक्री स्थिति या वक्री चाल कही जाती है। लेकिन अब बात यह होती है कि जब ग्रह पीछे जा ही नहीं रहे होते हैं तो पिछली राशि पर कैसे आ जाते हैं। यहाँ पर बहुत बड़ा प्रश्नवाचक चिन्ह आपके सामने प्रकट हुआ होगा। तो आइए इस प्रश्नवाचक चिन्ह को भी हम आपसे दूर करने का प्रयास करते हैं। जिस दिशा में ग्रह आगे की ओर बढ़ते जाते हैं उसी दिशा में निरंतर राशियां भी आगे की ओर बढ़ती जाती हैं। आप देख रहे हैं कि भौतिक पिंड वाले मंगल से लेकर के शनि तक जो भी ग्रह हैं घड़ी के सुई की विपरीत दिशा में आगे की ओर बढ़ते जा रहे हैं और यही कभी मार्गी कभी वक्री चाल प्रस्तुत करते रहते हैं। और इसी दिशा में राशियों का भी भ्रमण होता है जो कि अपने निर्धारित गति पर आगे की ओर बढ़ती जाती हैं। लेकिन अब यहाँ पर समझने की बात यह है कि भौतिक पिंड वाले ग्रह जो कि मंगल से लेकर के शनि तक हैं, यह घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में चलते हुए आगे की ओर बढ़ते जाते हैं। लेकिन होता क्या है कि जब पृथ्वी के बिल्कुल समीप आ जाते हैं तो इनकी गति धीमी प्रतीत होती है। यह भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि ये ग्रह पीछे की ओर चले जा रहे हैं क्योंकि पृथ्वी तेजी से आगे बढ़ गई और इनकी गति धीमी हो गई। जब इन भौतिक पिंड वाले ग्रहों की गति धीमी हो गई तो अब क्या हुआ कि जो राशियां इनके बगल से गुजर रही हैं वे राशियां तो अपने निरंतर चाल पर आगे की ओर बढ़ती ही जा रही हैं और ये जो भौतिक पिंड वाले ग्रह हैं जिनको भी वक्री होना है वे पीछे की ओर जाते हुए प्रतीत होते हैं, जबकि पीछे जा नहीं रहे, वे धीमी गति से चल रहे हैं। और यहाँ पर पृथ्वी भी आगे की ओर बढ़ती जा रही है और राशियां भी आगे की ओर बढ़ती जा रही हैं। तो यदि आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर यदि कोई राशि धीमी गति से चल रही है तो उसको यहाँ तक पहुँचने में समय लगेगा, लेकिन राशि यदि आगे की ओर बढ़ रही है तो यहाँ की राशि धीरे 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 करके यहाँ तक आ जाएगी। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह ग्रह है और जब ये राशि यहाँ तक आ गई तो ऐसा लगेगा कि ये राशि और ये ग्रह दोनों एक साथ हो गए। तो यहाँ पर क्या हुआ कि यह ग्रह आगे की ओर ना जाकर के जो पीछे से राशि आ रही है उसके साथ हो हो लिया। और यही कारण है कि ऐसा प्रतीत होता है कि ये ग्रह आगे की राशि में न जाकर के पीछे की राशि में आ गया, जबकि ऐसा नहीं होता है। यह राशि आगे बढ़ करके उस ग्रह के साथ हो गई। यही कारण है कि ग्रह पिछली राशि पर जाता हुआ प्रतीत होता है। मैं समझता हूं कि आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी और पूरी तरह से आप इस बात को समझ गए होंगे कि ग्रहों की वक्री चाल क्या होती है, क्या होता है जब ग्रह वक्री होते हैं, और इसके बारे में और समझने के लिए पार्ट 39 अवश्य देख लीजिएगा। और यदि यह वीडियो पसंद आया हो तो आप अन्य लोगों तक भी इस वीडियो को पहुंचा दीजिए। जो ज्योतिष सीख रहे होंगे उनके काम की वीडियो है, तो आप भी सीखिए, लोगों को भी सिखाइए और सीखने दीजिए। और यदि आपको ऐसा लगता है कि मेरे चैनल के माध्यम से आपको लाभ मिल सकता है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के बटन को भी दबा दीजिए, जिससे कि जब जब मेरा वीडियो अपलोड हो आपको सूचना मिलता रहे और आप ज्योतिष सीखते रहें। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय गुरुदेव, बम बम भोलेनाथ की। आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ अलविदा, बाय बाय। मिलते हैं अगले वीडियो पर।